खरगोन जिले के महेश और जनपत पंचायत के दो अधिकारियों को इन दो लोकायुक्त पुलिस की टीम ने रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरत्तार किया है जिसमें जनपत पंचायत समनवे अधिकारी महेश पवार को 10,000 रुपिये और लेखपाल अश्वक महता को 500 रुपिये की रिश्वत लेते पकड़ा है इन दोनों रिश्वत खुर अधिकारियों द्वारा महेश जनपत पंचायत से ही वश्वत 2016 में सेवा निवरत हुए फरियादी किशोर पाराशर से 4,80,000 रुपे की जीपी एफ की राशी के आहरं के लिए 30,000 रुपे की रिश्वत की मांग की गई थी जिसके बाद फरियादी द्वारा इन दोनों रिश्वत खुर अधिकारियों की शिकायत इंदोर लोकायुक्त एसपी को किकल थी जिसके बाद इंदोर से अपने टीम के साथ पहुचे लोकायुक्त तरडी एसपी प्रविंट सिह बगेल के नेतरत में पंचायत समनवयक अध पवार को 10,000 रुपे और लेखा पाल अशुक महता को 500 रुपे की रिश्वत लेते रंगे हाथों की रफ्तार कर भष्टाचर अधिनियम की धाराओं के तहत कारिवाही की जा रही है खरगाउन से ब्यूरो की रिपोर्ट पर जनपत का यहां पर पुश्वर इसमें पदस्थ हैं पंचायत समनवयक अधिकारी महेश पवार और यहां लेखा पाल के पदस्थ हैं असोग में था इनके द्वारा पर 2016 में एक और पंचायत समनवयक अधिकारी है कि सोर कुमार परासत जो सोला में रिटाइर हुए से इनके जीपी एफ की रासी आज पिनांग तक आहे दिकनी हुई है इसके लिए इन से जो है 30,000 रुपए की रिस्वत की मांग बारबार की जा रही थी जिसकी सिकायत इनके द्वारा पुलिसति इच्छत लोगा इस चारहले में की गई थी सिकायत का सत्यापन कराया गया सत्यापन के उपरान सिकायत सही पाई गया और बातचीत के दोरान जो है 10,000 रुपए की रिस्वत रासी इन्होंने लेना ताई किया आज ट्रैप दल का गठन किया गया था और अभी जनपत पंचायत का रहले में जो जो इनके पंचायत कर्वाई कर रहे हैं sir लेखाबाल का नाम किया है लेखाबाल का नाम है असोफ मेहता क्या सुपनाम निखते हैं मैं द्यस्पी प्रेविंट सिंग है लोका इक दिन दौर से हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले